कि उनमें से आपनें पांच लोगों को मंत्री क्यों बना यह जो 10-10 करोड रुपा अमिट्सास से लेके आए, उनमें से पांच मंत्री बन रहे था तब तो नहीं नहीं थे अब मुख्य मंत्री किस तरीक से बोल रहे हैं मैं बताना चाहरू आपको 80% विधायक के साथ नहीं होंगे तो हम सचिन जी पाइलेट अपना दावा छोड़ देंगे मुख्य मंत्री के लिए वह करें नहीं बन सकते 10 मंत्री 10 विध विधुस्ताइक सचिन पाइलेट साथ नहीं हों तो मैं बताना चाहरू हम हमारा दावा छोड़ देंगे तो यह फिर आप वं टू बउन कराने में क्यों घबरा रहे हो विधुन करा हो क्यों बैठे हो कराना चाहिए इसके लिए देखिए मैं तो इसके लिए यही जानकारी चाहता हूं कि यह जो आलक माने नोटिस दिये थे उनने तो नोटिस पर कारवाई हुई और राजस्टान में जिस तरह की सिस्टम चल रहा है यह आज दिवंगत आत्म भवरलाल जी जो आज उनके वहां सरदार सेर में चुनाव भी हो रहे हैं गैजेंदर सिंग जी सक्तावत आज उनकी धरम पतनी विधायक है कैसा लग रहा है उनको उनके बारे में ऐसी बाते कर रहे हैं बता नहीं निकमा नकारा गदार यह सब बोलते रहते हो लेकिन मैं यह बताना चाह रहा हूं कि सचिन पाइलेट साहब यह राजस्तान की सेथ के लिए उनसे बढ़िया नेता दूसरा नहीं हो सकता और वो कहते है उनके साथ आमेले नई चार्टर प्लेन में आज ही चारमेले उनके साथ कहे कर ली एक सो दो विधायक जो यह बता रहे हैं उनमें जहीं हैं इनके एक सो दो वाड़ों में से एक में खड़ा और काउंटिंग क्यों नहीं करवा ले ते 80% मेले सचिन पाइलेट साहब के साथ नहीं हो तो हम दावेदारी सोड़ देंगे ऐसे तो है इनके वो पैसे लेने वाड़े जो जिनका नाम निकाल